देश में लगतार बढ़ रही महंगाई में आम जन की कमर तोड कर रख दिये दिन पर दिन बढ़ रहे डीजल और पेट्रोल की कीमत ने लोगों को परिशान करके रख दिया है ऐसे में यूपी की राजधानी लखनों के प्रोफेशर भरतराज सिन्निक ऐसा अविशकार किया है जो दुनिया में आज तक कोई भी वेग्यानिक नहीं कर पाया डीजल पेट्रोल से चलने वाली गाडियों से अब जल्दी छुटकारा मिल सकता है प्रोफेशर के अविशकार से अब जल्दी लोग हवा से सडक पर गाडिया दोडा सकेंगे दरसल पूर व्राजपती डॉक्टर एपी जे अब्दुल कलाम तक्निकी विश्विद्याले से संबंधित लगनों के स्कूल आफ मेनेजमेंट साइंसस के तक्निकी महानिदेशक प्रोफेशर भरत राज सिंग ने लगवग 10 साल पहले एक ऐसे इंजन का अविशकार क्या था जो हवा से चलता है भारत सरकार ने इस इंजन को इसी साल जुलाई महीने में पेटिंट का प्रमाडपत्र जारी कर दिया है इसके बाद इस इंजन के जरिये हवा से बाइक और अनिक गाड़िया चलाने का रास्ता साफ हो गया है प्रोफेशर भरत राद सिंग ने बताया कि कई वर्षों से इंजन का तक्निकी परिक्षन लगातार हो रहा था और उनका ये प्रेयोग पूरी तरह से सफल रहा है उन्होंने बताया कि इस इंजन से अवाज या धुआन नहीं निकलता है जिससे परियावरन सुरक्षित रहेगा उन्होंने ये भी बताया कि अगर इस इंजन का बड़ी पैमानी पर इस्तमाल हुआ तो हमारे देश का जो पैसा डीजल पेट्रोल के आयात में खर्च होता है उससे विकास के अनिकारियों में लगाया जा सकता है प्रोफेशर ने बताया कि ये इंजन हवा के दबाव पर चलता है और फिरकी के सिध्धान पर काम करता है तो इसे वेंट टाइप प्रो ट्री इंजन से पेटिंट कराया गया है लेकिन इसका सिध्धान एयर जीरो साइकल पर मेरे द्वार अविश में पहली बार हुआ तो अमेरिका ने इसका नाम एयरो साइकल रख दिया इसके बाद मैंने बाइक पर इंजन रखने के उपरांद मोटर बाइक का नाम एयरो बाइक रखा है और इसका ट्रेड मार्क भी रखा है जो भारतिता का परिचायक है और मेरे और मेरे गाइड का सुख्ष नाम भी है इसको अब हम लोग संपर्ख कर रहे हैं तो अब बजाज पुंडा टाटा मोटर्स महेंद्रा और महेंद्रा से जल्द से जल्द लोग उचाते हैं कि मार्केट में जन्ता के लिए रुक होगी है और इसमें लगे और परियाबरान का स्रक्षा इससे होगी वाहनों के यह जो इ इस खबर में बस इतना ही